दोस्तों, आज के इस वीडियो में Voice change का डेफिनेशन, उसके टाइप्स और उसके यूजेस को डिस्कस करने वाली हूँ। अब ये वर्ड Voice change हम लोग तो सुनते आ रहे हैं, लेकिन उसका मतलब ही नहीं पता है। बस कुछ रूल्स को फॉलो करो और बन गया Voice change, इतना ही सीख के रखे हैं। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए let's start the video. अब Voice change को सीखने के लिए verb का तीनों फॉर्म पता होना चाहिए। Verb का फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड तीनों फॉर्म पता होना चाहिए, तभी स्ट्रांगली Voice change हम लोग का बन जाएगा। तो वॉइस verb के फॉर्म को बदलने का एक तरीका है, मतलब यह एक प्रकार का verb का ही ट्रांसफॉर्मेशन है। अगर हम लोग verb के फॉर्म को change कर देते हैं, फर्स्ट में कर दो या सेकेंड में कर दो या verb का थर्ड फॉर्म में कर दो, तब तो ये Voice change हो गया और यही है Voice change, और ज़्यादा कुछ नहीं है। Verb का जो प्रेजेंट फॉर्म होता है, पास्ट फॉर्म होता है, थर्ड फॉर्म होता है, उन तीनों में ही बदलते रहने, रहते हैं, तभी Voice change हो जाता है। क्योंकि इस विधि की सहायता से केवल verb के फॉर्म को बदला जाता है, इसके मीनिंग को नहीं। इसका मतलब सिर्फ verb का फॉर्म change होना चाहिए, ना कि इसका मीनिंग। Verb का फॉर्म change हो सकता है, we one से we three हो सकता है, we to से we three हो सकता है, बट उसका मीनिंग एकदम change नहीं होना चाहिए। और तीसरा टिप क्या है, वाक्य का स्ट्रक्चर तो बदला जाता है लेकिन उसका वाक्य का अर्थ नहीं बदलना चाहिए। जो वाक्य का मीनिंग जो है वो सेम रहना चाहिए, चाहे वो Voice change हो या फिर Voice change होने के बाद। यानी verb के फॉर्म को बदलो लेकिन उसका मीनिंग ना बदले, भले ही उस वाक्य का स्ट्रक्चर बदल जाए। अब इस कॉन्सेप्ट को बहुत अच्छी तरह से क्लियर करने के लिए मैं दो एग्जांपल देना चाहूँगी। Rohit ate a mango, a mango was eaten by Rohit. दोनों ही सेंटेंस में verb का जो फॉर्म है, यानी कि verb जो है एट, ए टी ई एट, और सेकेंड सेंटेंस में verb है E A T E N eaten, दोनों में ही verb का फॉर्म सिर्फ change हुआ है, उस सेंटेंस का मीनिंग change नहीं हुआ है। पहले सेंटेंस में है रोहित एट अ मैंगो, उसमें यह बताया जा रहा है कि रोहित मैंगो खाता है। फिर नंबर टू में है a mango was eaten by Rohit, इसमें रोहित ने मैंगो को खाया। दोनों में ही देखो वाक्य का मीनिंग सेम ही आ रहा है, रोहित ही आम खा रहा है, ठीक है, लेकिन सिर्फ क्या हुआ है, verb का जो फॉर्म है वो change हो गया है। अब आगे बढ़ने से पहले मैं एक बात बताना चाहूँगी, याद दिलाना चाहूँगी कि subject,verb और object तीनों का कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर होना चाहिए, तब फिर आराम से जो है हम लोग voice change को आराम से एक्टिव से पैसिव तक change कर सकते हैं। Subject मतलब क्या होता है, जिसके बारे में बात किया जा रहा है। Verb मतलब क्या होता है, जो काम हो रहा है। और object मतलब क्या होता है, क्या काम हो रहा है, कौन सा काम हो रहा है। अब जैसे पहले ही सेंटेंस में देख लो, रोहित एट ए मैंगो, जो subject है वो रोहित है, जो verb है वो एट है और जो object है वो ए मैंगो है। कैसे समझ गए, रोहित खा रहा है यानी कि खाना हुआ क्रिया करना, और रोहित हुआ कर्ता मतलब जो कर रहा है, और मैंगो हुआ जो एक्शन यानी कि वो खा रहा है तो मतलब मैंगो खा रहा है, ये हो गया एक्शन के कैटेगरी में यानी कि object. अब चलिए वॉइस के काइंड्स को देखते हैं। So there are two kinds of voice, दो तरह के वॉइस होते हैं, active voice and passive voice. अब active voice तो subject से स्टार्ट होता ही है, पर साथ में ये भी बताया जाता है कि उस सेंटेंस में subject ही वो एक्शन करता है, subject ही वो काम कर रहा है, वो क्रिया subject ही कर रहा है। यानी कि active voice में वाक्य का subject मतलब कि कर्ता सक्रिय रहता है, यानी कि एक्टिव रहता है, मतलब सारा क्रेडिट जो है subject पर ही रहता है। एग्जाम्पल देखें, रोहन राइट्स अ लेटर, तो रोहन एक लेटर लिखता है, तो इसमें subject रोहन है, verb राइट्स है और object जो है वो लेटर है। तो subject यानी कि रोहन वो तो स्टार्टिंग में है, और ये जो है एक्टिव भी दिखाया जा रहा है। एक्टिव यानी कि रोहन ही वो काम कर रहा है, ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। क्या काम कर रहा है ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है active voice में, रोहन वो काम कर रहा है ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, इसलिए इसको हम लोग active voice कहते हैं। एक्टिव और पैसिव दोनों में ही change करने का स्ट्रक्चर भी है, जिससे हम लोग एक active voice और passive voice में डिफरेंस जान सके, उसको आइडेंटिफाई कर सके। अब passive voice, passive voice में वाक्य का subject खुद कार्य नहीं करता है, क्योंकि वास्तव में कार्य करने वाला object होता है। यानी कि इस वॉइस में object को ज़्यादा हाईलाइट किया जाता है, object को ज़्यादा इम्पोर्टेंस दिया जाता है, subject जो है खुद कार्य नहीं करता। यानी कि passive voice में जो सेंटेंस है वो object से स्टार्ट होता है। ऐसा दिखाया जाता है जैसे कि एक्शन जो subject द्वारा किया गया है वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ना कि subject.
Example, children are being taught by Sudha. मतलब क्या हुआ, बच्चे सुधा के द्वारा पढ़ाए जाते हैं। मतलब कि यहाँ पर जो चिल्ड्रन को पढ़ाने का काम है जो सुधा कर रही है वो ज़्यादा हाईलाइट किया जा रहा है, यानी कि सुधा नहीं बल्कि उसका काम जो object है जो वो कर रही है वो ज़्यादा फोकस दिया जा रहा है passive voice में। अगर एक लाइन में एक्टिव और passive voice का डिफरेंस देखते हैं तो active voice देखता है कि what subject does, और passive voice के लिए क्या इंपॉर्टेंट है, the focus is on the action. मतलब कि active voice देखता है कि subject क्या कर रहा है और passive voice देखता है कि एक्शन क्या है, वो subject क्या एक्शन करके दे रहा है। होप आप लोगों को एक्टिव और passive voice का कंसेप्ट यहाँ तक समझ आया होगा। अब एक्टिव और passive voice को आइडेंटिफाई करने का स्ट्रक्चर देख लें, यानी कि Voice change, जिसमें एक्टिव से पैसिव में change करना रहता है। Conversion from active to passive. The hunter shot the tiger. The hunter subject है, शॉट active verb है और the tiger object है। उसको अगर पैसिव में कन्वर्ट करें तो the tiger was shot by hunter, यानी कि the tiger subject हुआ, वाज शॉट passive verb हो गया और बाय हंटर जो है object हो गया। तो कन्वर्ट करते वक्त कुछ बात याद रखना चाहिए, वो ये है कि जो active voice में object रहता है वो passive voice में subject बन जाता है, जो active voice में subject रहता है वो passive voice में object बन जाता है, और जो active voice का verb है active verb वो passive voice में जाकर passive verb बन जाता है। और एक इम्पॉर्टेंट बात कि object को डोर या एजेंट, इन दोनों नाम से भी जाना जाता है। Active voice प्रैक्टिकल लाइफ में दो तीन जगह में यूज़फुल होता है। पहला तो ये कि कोई भी सेंटेंस अगर एक्टिव में है तो हम लोग उसको इजीली रीड कर लेते हैं, और यही कारण है कि मार्केटिंग में active voice का ही ज़्यादातर यूज़ होता है। सिंस active voice वाले सेंटेंस को रीड करना बहुत ज़्यादा इजी होता है, तो स्पीकिंग जब हम लोग करते हैं English में तो ज़्यादातर active voice का ही यूज़ करते हैं। अब passive voice, पहला तो ये कि, कि कुछ सेंटेंस ऐसे होते हैं जिसमें ऐसा लगता है कि object ज़्यादा इम्पोर्टेंट है ना कि subject, तो उन सभी सेंटेंसेस को passive voice के हिसाब से बोलना या यूज़ करना ज़्यादा बेहतर होता है।
अगर सेंटेंस में एक तरह का सस्पेंशन बना के रखा, रखना है, तभी भी हम लोग passive voice का यूज़ कर सकते हैं। इसलिए ज़्यादातर जो राइटर्स हैं वो passive voice में ही अपना कोई भी तरह का वर्क लिखते हैं। Passive voice जो है एक तरह का सस्पेंशन बना के रखता है पूरा एंड तक, और उसमें वो राइटर्स जो है ज़्यादा से ज़्यादा अपना इन्फॉर्मेशन डाल भी सकते हैं उस subject के बारे में। तो बस यही कुछ यूजेस हैं एक्टिव और passive voice का हम लोग के प्रैक्टिकल लाइफ में। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। See you on the next video. Thanks for watching.